हेलो दोस्तों, तो आज की video में मैं बतलाने वाला हूं कि copyright claim को कैसे हटाना है और कैसे इससे क्या फ़ायदा होता है। तो दोस्तों, अगर copyright claim आ जाता है तो मोनेटाइजेशन के अंतर्गत ये नहीं होता है और हमें जो भी डॉलर्स में पैसे मिलते हैं वो हमें नहीं मिलते हैं। तो दोस्तों, हम अगर हमारे चैनल पर नए हों तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर, लाइक कर ले और बेल आइकन को प्रेस कर ले। तो दोस्तों, video को शुरू करते हैं और यहाँ पे हम आपको बतलाते हैं। सबसे पहले हम फिल्टर करते हैं और फिल्टर में हम copyright claim को सिलेक्ट करें। सिलेक्ट करने के बाद हम कोई भी एक video को चूज कर लेते हैं और उसके एडिट ऑप्शन पे जाते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पे तो मैं video पे ही टच करता हूँ डायरेक्ट और वहीं से मैं ऑप्शन नहीं दे रहा है तो मैं video पे ही डायरेक्ट आ जाता हूँ और एक video को चूज कर लेता हूँ। जैसे मैं सबसे ऊपर वाला चूज कर लिया। यहाँ पे आते के साथ ही मेरा इस तरह का कुछ इंटरफेस खोल करके आता है और यहाँ नीचे लिखा हुआ आता है copyright claim. तो copyright claim पे हम जाते हैं। <coughs> यहाँ पे देख सकते हैं copyright protect content from the owner allowed to content to use on YouTube. तो हम सी डिटेल में जाते हैं। सी डिटेल में जाने के साथ ही कुछ इस तरह का इंटरफेस खुल करके हमारे पास आता है। जैसे कि आप देख सकते हैं हमारा video है दो मिनट से सोलह मिनट तक का, इसमें copyright claim आया हुआ है। तो यहाँ पे एक ऑप्शन आता है थ्री डॉट का, वहाँ पे जाते हैं। वहाँ पे जाने के बाद आप देख सकते हैं कि ये चार ऑप्शन देता है आपको, trim out segment, replace replace song, mute song और डिस्प्यूट। यहाँ पे हमारा ऑप्शन नहीं दे रहा है क्योंकि ये शॉर्ट video है, इसमें लिखा हुआ है कि इसमें क्लेम का कोई इफेक्ट नहीं होगा video पे। तो हम दूसरे video पे आ जाते हैं। यहाँ पे हम दूसरा video पे आप खुद आ जाते हैं जिसमें एक मिनट से ज़्यादा हो, तो एक सर्च करके ये निकालते हैं हम। यहाँ पे सी डिटेल्स में जाते हैं। सी डिटेल्स में जाने के साथ कुछ फिर से हमारा ये इस तरह का इंटरफेस खुल करके आता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं फिर से थ्री डॉट है। यहाँ पे हमारा फुल क्लेम आया हुआ है जीरो सेकेंड से। अब यहाँ पे देख सकते हैं trim out segment, replace song, mute song और डिस्प्लेस। तो हम कहते हैं रिप्लेस सॉन्ग। यहाँ पे जाने के बाद YouTube के ओर से कुछ सॉन्ग्स दिए हुए हैं जिससे हम कोई भी एक सॉन्ग्स को सिलेक्ट कर लेते हैं। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं आइस फायर करके है और कुछ ओम, ओम कोई भी आप एक सॉन्ग को आप यहाँ पे चूज कर सकते हैं जो आपको अच्छा लगे सॉन्ग या फिर जो भी सूटेबल लगे वो सॉन्ग को आप सिलेक्ट कर सकते हैं। और सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आप सेव कर दीजिए। यहाँ पे हम साइलेंट नाइट को हम सिलेक्ट करते हैं, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं।
यहाँ पे हम सिलेक्ट कर लिए एक वो होली नाइट करके। सिलेक्ट करने के साथ ही ये ऑटोमेटिक अपडेट होना शुरू हो जाता है। इसके बाद हम यहाँ पे replace ready to replace song पे सेव कर देते हैं। सेव करने के बाद हम बाहर आ जाते हैं। बाहर आने के बाद हम कुछ इस तरह से देखते हैं, ये ऑटोमेटिक बैकग्राउंड में ये रिप्लेस, यहाँ पे सॉन्ग रिप्लेस हो जाता है। यहाँ पे आप ऑप्शन भी नहीं आ रहा है, जैसे कि आप देख सकते हैं थ्री डॉट पे करने के बावजूद भी ऑप्शन नहीं आया। दोस्तों अगर हमारे वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो हमारे वीडियो को शेयर करें, लाइक करें और सब और चैनल को।